स्वागत है प्रियदर्शकों आप सभी का एक बार फिर से हमारे योट्यूब चैनल पर दोस्तों आप सभी को साधर प्रिणाम नमस्कार आप सभी का होकल्यार इसी शुब कामना के साथ में दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो में जानते हैं स्वप में अगर आप देखते हैं अपने पित्रों को तो उनका क्यार्थ है अपने पूर्वजों को देखते हैं तो दोस्तों बात करें पूर्वजों को अपने पित्रों को जो अब इस दुनिया में नहीं है अगर आपको दिखाई देते हैं तो दोस्तों ये सर्था आपके लिए कई तरह से हमें संकेर देता है जैसे कि एगर खुस है, पूरवज आसीरवाद दे रहे हैं, ये प्रशन न दिख रहे हैं, मुस्कुराते दिख रहे हैं और इसलिए आपके पित्र आप पर आपके पूर्वच प्रसंद है तो वो आशिरवात दे रहे हैं और इसका अर्थ ये है कि आपके जीवन में सुख सम्रिधी व्रधी होगी अगर वहीं आप देखते हैं कि क्रोधित है पित्र तो दोस्तो नाराज है या भूखे दिख रहे हैं और रो रहे हैं चिला रहे हैं इस तरह से आप देखते हैं तो दोस्तों इसका अर्थ है कि वो आपसे नाराज है आपको कोई दान पूर्णे नहीं करते हैं साथी साथ या आपने उनके लिए निमित श्राध नहीं किया है या उनकी कोई कामना अधूरी है उस पर आप ध्यान नहीं दे रहें इस तरफ भी इशारा करते हैं तो आप अगर इस तरह का सपना देखें तो दोस्तों इसके लिए दान पुने जरूर करें श्राध करें और जिससे आपके प अधिक चलना है कामबाधित हो रात दोस्तों इसका अर्थ है कि आपके परिवार में पित्र दोस जरूर हो है और पित्र दोस के लिए पित्र पक्ष में कुछ उपाज जरूर कर लेना चाहिए जैसे कि आप अपने मुख्य द्वार पर जो है वो रख दें एक कलस उसमें जल भरें और दो चार वून जो भी हो गंगा जल डालें और उसको सूर्योदय के समय से प्रारम करें रख दें दूसरे दिन सूर्योदय के समय प्राताकार उसको उसी अपने मुख्य दर्वाजे पर छिड़क दें और अंदर भी थोड़ा छिड़क दें फिर उसमें भर कर उसी तरह से पूरे पित्र पक्षाप को ये करना है, गाय को रोटी खिलाना है, पसू पक्षियों को, कुछतों को, दीन दुख्यों को, ब्राहमडों को, जैसा भी हो सके, आप थोड़ा थोड़ा भी कुछ कर लिए, जित्ता आप समर्थ है, उतना करिए, शद्धा वंक्ति भ जनता है, तो दोस्तों, आप सभी का कल्याट हो, शुब हो, मंगल हो, इसी शुब कामना के साथ में, आज का वीडियो पूरा होता है, नेक्स वीडियो में, एक और जानकारी के साथ करेंगे मुलाकात, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पने रहे मेरे साथ, नमस्कार धन्य करेंगे लागे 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